व्रत पर्व उत्सव अंक में संक्षिप्त दीपावली पूजन विधि। कार्तिक कृष्ण अमावस्या को भगवती श्री महालक्ष्मी एवं भगवान गणेश की नूतन प्रतिमाओं का प्रतिष्ठा पूर्वक विशेष पूजन किया जाता है। पूजन के लिए किसी चौकी अथवा कपड़े के पवित्र आसन पर गणेश जी के दाहिने भाग में माता महालक्ष्मी को स्थापित करना चाहिए। पूजन के दिन घर को स्वच्छ करके पूजा स्थान को भी पवित्र कर लेना चाहिए। एवं स्वयं भी पवित्र होकर के श्रद्धा भक्ति पूर्वक सायंकाल इसका पूजन करना चाहिए। मूर्तिमयी श्री महालक्ष्मी जी के पास ही किसी पवित्र पात्र में केसर युक्त चंदन से अष्टदल कमल बना करके उस पर द्रव्य लक्ष्मी रुपयों को भी स्थापित करके एक साथ ही दोनों की पूजा करनी चाहिए। सर्वप्रथम पूर्वाभिमुख अथवा उत्तराभिमुख हो आचन, पितृधारण, मार्जन, प्राणायाम कर अपने ऊपर तथा पूजा सामग्री पर मंत्र पढ़ करके जल छिड़के। ओम अपवित्रा पित्रो वा सर्वस्थाम गतो अपि वा। यो समरेत पुंडरीकाक्षम स बाह्य अभ्यंतर सूची। तदनंतर जल अक्षत आदि लेकर के पूजन का संकल्प करें। संकल्प, ओम विष्णु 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 अद्य मासे उत्तमे मासे कार्तिक मासे कृष्ण पक्षे। इस प्रकार से संकल्प करके ऐसा कहकर के संकल्प का जल आदि छोड़ दें। पूजन से पूर्व नूतन प्रतिमा की निम्न रीति से प्राण प्रतिष्ठा करने। प्रतिष्ठा इस प्रकार है। बाएँ हाथ में अक्षत लेकर के मंत्रों को पढ़ते हुए दाहिने हाथ से उन अक्षतों को प्रतिमा पर छोड़ते जाएँ। इस प्रकार प्रतिष्ठा करके सर्वप्रथम भगवान गणेश जी का पूजन करें, नंतर कलश पूजन तथा षोडश मात्र का पूजन करें। तत्पश्चात प्रधान पूजा में मंत्रों द्वारा भक्ति महालक्ष्मी का षोडशोपचार पूजन करें। ओम महालक्ष्मी नमः इस नाम मंत्र से भी उपचार द्वारा पूजा की जा सकती है। प्रार्थना विधि पूर्वक श्री महालक्ष्मी जी का पूजन करने के अनंतर हाथ जोड़ करके उनसे प्रार्थना भी करनी चाहिए।
ओम महालक्ष्मी नमः प्रार्थना पूर्वकम नमस्कारान समर्पयामि। प्रार्थना करते हुए नमस्कार करें। समर्पण पूजन के अंत में कृतेन अनेन पूजनेन भगवती महालक्ष्मी देवी पर प्रियताम न मम। ये वाक्य उच्चारण करके समस्त पूजन कर्म भक्ति महालक्ष्मी को समर्पित करें और जल गिराएँ। तत्पश्चात महालक्ष्मी के यथा उपलब्ध उपचार पूजन के अनंतर महालक्ष्मी पूजन के अंग रूप दहली विनायक, मसी पात्र, लेखनी, सरस्वती, कुबेर, तुलामान तथा दीपकों की पूजा की जाती है। संक्षेप में उन्हें भी यहाँ दिया जा रहा है। सर्वप्रथम दहली विनायक की पूजा की जाती है। दहली विनायक पूजन व्यापारिक प्रतिष्ठान आदि में दीवारों पर ओम श्री गणेशाय नमः, स्वस्तिक चिन्ह, शुभ लाभ आदि मांगलिक मांगलिक एवं कल्याणकर शब्द सिंदूर आदि से लिखे जाते हैं। इन्हीं शब्दों द्वारा ओम दहली विनायकाय नमा इस नाम मंत्र द्वारा गंध पुष्प आदि से पूजन करें। श्री महाकाली दावात पूजन साही युक्त दावात को भक्ति महालक्ष्मी के सामने पुष्प तथा अक्षत पुंज में रख करके उसमें सिंदूर से स्वस्तिक बना दें और मोली लपेट दें। ओम श्री महाकाल्ये नमा इस नाम मंत्र से गंध पुष्पादि पंचोपचारों से या षोडशोपचारों से दावाद में भक्ति महाकाली का पूजन करें और अंत में इस प्रकार प्रार्थना पूर्वक उन्हें प्रणाम करना चाहिए। लेखनी पूजन, लेखनी कलम पर मोली बाँध करके सामने रख लें और ओम लेखनी स्थायी दिव्य नमा इस नाम मंत्र द्वारा गंध, पुष्प, अक्षत आदि से पूजन करके फिर प्रार्थना करनी चाहिए। षष्ठी पंचमी बही खाताल पूजन, बही बसना तथा थैली में रोली या केसर युक्त चंदन से स्वस्तिक चिन्ह बनावें एवं थैली में पाँच हल्दी को गांठें, धनिया, कमलगट्टा, अक्षत, दूर्वा और द्रव्य रख करके उसमें षष्ठी का पूजन करें। सर्वप्रथम षष्ठी जी का ध्यान करना चाहिए।
ओम वीणा पुस्तक धारिण्य श्री सरस्वती नमा इस नाम मंत्र से गंध आदि उपचार द्वारा पूजन करें। कुबेर पूजन, तिजोरी अथवा रुपए रखे जाने वाले संदूक आदि को स्वस्तिक आदि से अलंकृत करके उसमें निधिपति कुबेर का आवाहन करना चाहिए। आवाहन के पश्चात ओम कुबेराय नमः इस नाम मंत्र से यथा उपलब्ध उपचार पूजन करके अंत में प्रार्थना करनी चाहिए। धन धाई नमस्तुभ्यम निधि पदम अधिपाय च। भगवान त्वत्प्रसादेन धन धान्य आदि संपदा। इस प्रकार प्रार्थना करके पूर्व पूजित हल्दी, धनिया, कमलगट्टा, द्रव्य, दूर्वा आदि से युक्त थैली तिजोरी में रखें। तुला तथा मान पूजन, सिंदूर से तराजू आदि पर स्वस्तिक बना लें। मोली लपेट करके तुला अधिष्ठात्र देव का ध्यान करना चाहिए। नमस्ते सर्वदेवानाम शक्तवे सत्यम आश्रिता साक्षीभूता जगदात्री निर्मिता विश्व योनिना ध्यान के बाद ओम तुला अधिष्ठात्र देवा देवताय नमः। इस नाम मंत्र से कंद अक्षत आदि उपचार द्वारा पूजन करके नमस्कार करें। दीप मालिका, दीपक पूजन, किसी पात्र में 11, 21 या उससे अधिक दीपकों को प्रज्वलित करके माँ लक्ष्मी के समीप रख करके उस दीप ज्योति का ओम दीपावली नमा इस नाम मंत्र से गंध आदि उपचार द्वारा पूजन करके प्रार्थना करनी चाहिए। दीप मालिकाओं का पूजन करके अपने आचार के अनुसार संतरा, एक पानी फल, धान का लावा इत्यादि पदार्थ चढ़ावें। धान का लावा खील, गणेश, महालक्ष्मी तथा अन्य सभी देवी देवताओं को भी अर्पित करें। अंत में अन्य सभी दीपकों को प्रज्वलित करके उनसे संपूर्ण ग्रह को अलंकृत करें। प्रधान आरती इस प्रकार भगवती महालक्ष्मी तथा उनके सभी अंग प्रत्यंगों एवं उपांगों का पूजन कर लेने के अनंतर प्रधान आरती करनी चाहिए।
इसके लिए एक थाली में स्वस्तिक आदि मांगलिक चिन्ह बना करके अक्षत तथा पुष्पों के आसन पर किसी दीपक आदि में घृत युक्त बत्ती प्रज्वलित करें। एक पृथक पात्र में कपूर भी प्रज्वलित कर वह पात्र भी थाली में यथास्थान रख लें। आरती थाल का जल से प्रोक्षण कर लें। पुनः आसन पर खड़े होकर के अन्य पारिवारिक जनों के साथ घंटानाद पूर्वक आरती गाते हुए सांग महालक्ष्मी जी की मंगल आरती करें। मंत्र पुष्पांजलि दोनों हाथों में कमल आदि के पुष्प लेकर के हाथ जोड़ें और निम्न मंत्र का पाठ करें। ओम श्री महालक्ष्मी नमः मंत्र पुष्प अंजलि समर्पयामि। ऐसा कहकर के हाथ में लिए फूल महालक्ष्मी पर चढ़ा दें, पर दक्षिणा पर साष्टांग प्रणाम करें, पुनः हाथ जोड़ करके क्षमा बता प्रार्थना करें। आवाहनम न जानामि न जानामि विसर्जनम पूजां चैव न जानामि समस्य परमेश्वरी। मंत्रहीनम क्रियाहीनम भक्तिहीनम सुरेश्वरी यत्पूजितं मया देवी परिपूर्ण तदस्तु में। पुनः प्रणाम करके ओम अनेन यथा शक्त अर्चनेन श्री महालक्ष्मी प्रसिद्धितो, ये कहकर के जल छोड़ दें। ब्राह्मण एवं गुरुजनों को प्रणाम करके चरणामृत तथा प्रसाद वितरण करें। विसर्जन पूजन के अंत में अक्षत लेकर के गणेश एवं महालक्ष्मी की नूतन प्रतिमाओं को छोड़ करके अन्य सभी आवाहित, प्रतिष्ठित एवं पूजित देवताओं का अक्षत छोड़ते हुए मंत्र से विसर्जित करें।